हेलो स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे हिंदी में वर्तनी। वर्तनी क्या होती है या वर्तनी किसे कहते हैं? लेखन में लेखन में प्रयोग किए जाने वाले लिपि चिन्हों के व्यवस्थित रूप को वर्तनी कहा जाता है। यानी जब हम कोई वाक्य या शब्द लिखते हैं, जब कोई हम वाक्य या शब्द लिखते हैं तो उसको लिखने के लिए जो लिपि चिन्हों लिपि चिन्हों का हम प्रयोग करते हैं, उनको व्यवस्थित रूप देते हैं तो उसे वर्तनी कहा जाता है। वर्तनी को हम दो रूप में देख सकते हैं, एक तो वो अशुद्ध रूप होता है, एक शुद्ध रूप होता है। जैसे मैंने अशुद्ध रूप में यहाँ पे लिखा है कवि, ये कवि अशुद्ध रूप में लिखा हुआ है। कवि को सही तरीके से शुद्ध रूप में इस प्रकार लिखा जाता है। ऐसे ही मैंने यहाँ पे लिखा है नष्ट, यह भी नष्ट अशुद्ध रूप में लिखा हुआ है। नष्ट को शुद्ध रूप में इस प्रकार लिखा जाता है। Thank you students.